आपको तो पता ही होगा कि हमको गम सकम दिन में दो बात ब्रश करना चाहिए ताकि हमारे दान थैलती रहें और उन्हें कैविटीज ना हो तो किया आपने कभी सोचा है कि क्या हो अगर कोई इनसान एक साल तक बिल्कुल भी ब्रश ना करे तो उसके दानतों का क्या होगा चलिए मैं आपको उताता हूँ तो सबसे पहले तो ये सब कुछ डिपैंड करता है आपकी हेल्थ पे अगर आपकी बोड़ी का इम्यूनो सिस्टम बहुत ही जादा स्टॉंग है तो आपके दानतों का कुछ पार को छोड़के बाकी दानत सेफ बच जाएंगे पर फिर भी दानतों के ओपर जो पिली लेयर जम जाती है वो कैविटीज, गम डिजीज और पोटेंशल टूथ लॉस का कारण बन सकती है और अगर आपका इम्यूनो सिस्टम उतना स्टॉंग नहीं है तो सैडली आपका कोई भी दानत सर्वाइब नहीं कर पाएगा और कि आप दिन में किद्नी बाबरश करते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी और इमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना वुए